आपका हमारे चैनल Diler Purvanchal में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में पूर्व विधायक नागेंद्र सिंह यादव उर्फ मुन्ना यादव के बारे में आप सभी को बताएंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन ज़रूर दबाएं। मुन्ना यादव का जन्म 22 नवंबर 1961 को हिंदू के अहीर परिवार में हुआ। ये चौखड़ प्रतापगढ़ जिले के निवासी हैं। इनके पिता का नाम भीष्मदेव यादव और माता का नाम कमला देवी है। मुन्ना यादव का पूरा नाम नागेंद्र सिंह यादव है। लोग इन्हें मुन्ना यादव के नाम से भी बुलाते हैं। आपको बता दें कि मुन्ना यादव ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से उन्नीस सौ बयासी में एलएलबी की पढ़ाई किया है। यह पेशेवर वकील थे। नागेंद्र सिंह यादव उर्फ मुन्ना यादव ने शुरुआत से ही समाजवादी पार्टी का साथ पकड़ा और उनके साथ जुड़े रहे। वह सक्रिय नेता के तौर पर काम करते रहे। 2007 यूपी विधानसभा चुनाव में मुन्ना यादव स्वतंत्र सदस्य के रूप में चुनाव जीते। इसके बाद 2007 में मुन्ना यादव पहली बार विधायक बनकर विधानसभा पहुंचे। आपको बता दें कि मुन्ना यादव 2007 में प्रतापगढ़ की सदर विधानसभा सीट से स्वतंत्र सदस्य के रूप में चुनाव जीते। 2012 में यूपी विधानसभा का चुनाव था, जिसमें बाहुबली रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने मुन्ना यादव के टिकट के लिए पूरी ताकत लगा दी थी। तब जाकर मुन्ना यादव को सपा से टिकट मिल सका। अखिलेश यादव ने मुन्ना यादव को प्रतापगढ़ की सदर विधानसभा सीट से सपा का टिकट दिया और दूसरी बार मुन्ना यादव सदर से सपा के विधायक चुने गए। प्रतापगढ़ जिले के पूर्व विधायक मुन्ना यादव की प्रतापगढ़ में अच्छी लोकप्रियता मानी जाती है। पूर्व विधायक मुन्ना यादव अखिलेश यादव के बेहद करीबी माने जाते हैं। 2017 यूपी विधानसभा चुनाव में सपा ने एक बार फिर से नागेंद्र सिंह यादव उर्फ मुन्ना यादव के ऊपर भरोसा दिखाया और उन्हें सदर विधानसभा से टिकट दिया, लेकिन इस बार मोदी योगी की लहर में वह अपना सीट नहीं बचा पाए। पूर्व विधायक मुन्ना यादव को चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। तो ये रहे दोस्तों प्रतापगढ़ जिले के पूर्व विधायक नागेंद्र सिंह यादव उर्फ मुन्ना यादव। अगर आपको इनके बारे में यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।